तो गाइस हमारा आधा काम हो चुका है। अब हमें क्या करना है, टेक्स्ट एडिटर की कोडिंग करनी है। टेक्स्ट एडिटर बनाएंगे। टेक्स्ट एडिटर के नाम से ही मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया है, फिर इसको कॉन्फ़िग किया है, रैप किया है वर्ड से और लीव दिया है टी डॉट फ्लैट से। स्क्रॉल बार बनानी है हमें, हाँ, और स्क्रॉल बार में हम मेन एप्लीकेशन देंगे, टेक्स्ट एडिटर में फोकस सेट कर देंगे, मीन्स हमारा कर्सर मूव होगा, हम डायरेक्ट टाइप कर सकते हैं। स्क्रॉल बार को पैक किया है जहाँ पर आप करना चाहते हैं वहीं पर ही, और टेक्स्ट एडिटर को भी पैक किया है। फिर कॉन्फ़िग करना है हमें स्क्रॉल बार को भी और टेक्स्ट एडिटर को भी। तो यहाँ पर स्क्रॉल बार की मैंने कमांड दे दी है और टेक्स्ट एडिटर को भी कमांड दे दी है। अगर मैं रन करूँ तो यहाँ पर स्क्रॉल बार आ रहा है। अगर कुछ टाइप करूँ, फिर हमें स्टेटस बार की कोडिंग करनी है। स्टेटस बार के नाम से वेरिएबल क्रिएट किया है और यहाँ पर स्टेटस बार दे दिया। पैक करना होगा इसको टिकट डॉट बॉटम पे, और यहाँ पर स्टेटस बार आ चुका है। इसकी फंक्शनैलिटी बा-, बाद में ऐड करेंगे। अब फ़ॉन्ट फैमिली की फंक्शनैलिटी करनी है हमें। तो करंट फ़ॉन्ट फैमिली हमारे पास एरियल है और करंट फ़ॉन्ट साइज़ हमारे पास 12 है। बाकी हम टेक्स्ट एडिटर को कॉन्फ़िग कर, कॉन्फ़िगर करेंगे और इसको हम डिफाइन करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट करेंगे चेंज फॉन्ट के नाम से। इवेंट इक्वल्स टू नन हम इसमें दे देंगे और global variable current font family हो जाएगा। उसके बाद इसको यहीं पर ही लगा देंगे। अब काम करके देखेंगे तो हमारे पास नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे, हम इसको बाइंड करेंगे। बाइंड करना भूल गए थे हम, तो कॉम्बो बॉक्स सेलेक्टेड सिर्फ ऐसे ही लिखना है आपको, कुछ और लिखेंगे तो नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर काम नहीं कर रहा है अभी भी, फॉन्ट चेंज हो रहा है बट एरियल में टाइप नहीं हो रहा है। उसके लिए, उसके लिए हमें कुछ काम करना होगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले साइज़ का भी बना देते हैं हम। तो साइज़ का बनाने के बाद टेक्स्ट एडिटर को कॉन्फ़िगर करेंगे, फॉन्ट जो होगा एरियल देंगे और 12 दे देंगे। उसके बाद हमारा एरियल में टाइप हो रहा है, ठीक है, ओके। <laughs> ओके। और उसके बाद हम बटन्स की फंक्शनैलिटी को ऐड करेंगे। फर्स्ट होगा बोल्ड बटन की फंक्शनैलिटी। फिर मैंने एक वेरी फंक्शन क्रिएट किया है चेंज बोल्ड के नाम से, प्रॉपर्टी रखी है T K dot font dot font, font variable create किया है टेक्स्ट एडिटर जिसमें वैल्यू दी है मैंने फॉन्ट। और मैंने बोला है यहाँ पर हिंदी में बता देता हूँ कि अगर ट्रैक टेक्स्ट प्रॉपर्टी एक्चुअल मतलब स्टार्टिंग में ही वेट जो होगा उसका नॉर्मल होगा, तो अगर यूज़र बोल्ड पर क्लिक करे तो उसको बना दो बोल्ड, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर दी नहीं है। तो यहाँ पर आ रहा है चेंज करने को, तो।
अब होगा, ठीक है, सॉरी अब हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर सेम काम इटैलिक बटन के लिए भी होगा। तो यहाँ पर सिर्फ कॉपी पेस्ट करने का है, ओके। यहाँ पर फंक्शंस के नाम चेंज करने होंगे, थोड़ी सावधानी से करना होगा। और जहाँ पर इसका वेट था वहाँ पर स्लैंट हो जाएगा, और जहाँ पर नॉर्मल था वहाँ पर रोमन हो जाएगा, और कुछ ज़्यादा इसमें कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, ठीक है। सेम चीज़ है, ओके। और यहाँ पर इटैलिक हो रहा है। अब सेम काम हम अंडरलाइन के लिए भी करेंगे। अंडरलाइन में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है हमारे लिए, तो क्या होगा, सेम कॉपी करेंगे, फंक्शंस क्रिएट करेंगे हम अंडरलाइन के नाम से, ओके। हमारे पास हम करेंगे तो यहाँ पर हमारी आराम से काम कर रही है। फिर हमें फॉन्ट कलर की फंक्शनैलिटी को ऐड करना होगा, तो def change font colour, same चीज़ होंगी, बस कलर वेरिएबल क्रिएट करेंगे हम। कलर चूज़र जो हमने ऊपर इंपोर्ट किया था वो यहाँ पर हमने दिया है, और आज, आज कलर इसके नाम से एक फंक्शन है जो वो हमारा काम कर रहा है, ठीक है, कर रही है। और यहाँ पर हमारे पास पॉपअप भी आ चुका है, देखिए कलर भी चेंज हो रहे हैं। अब अलाइन की फंक्शनैलिटी ऐड करेंगे, बहुत आसान है, ठीक है। उसमें हम करेंगे क्या, हम एक जगह से जो भी लिखा है यूज़र ने उसको डिलीट करेंगे, और जहाँ पर पेस्ट करना है वहाँ पर हम उसको इंसर्ट कर देंगे, ठीक है, जहाँ पर यूज़र ने बोला है, ठीक है। सेम काम हम सेंटर के लिए कर देंगे, उसको डिलीट कर देंगे टेक्स्ट एडिटर से, और उसको सेंटर में हम कर देंगे इंसर्ट। ओके, अब रन करेंगे तो देखिए ये बहुत आराम से काम करने वाला है। अब सेम काम हम राइट के लिए कर देंगे, ओके, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ओके। और उसके बाद हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे। और गाइस आगे का काम क्या है, अब हम स्टेटस बार में देख सकते हैं यहाँ पर कैरेक्टर काउंट हो रहा है। ये वाली फंक्शनैलिटी हमको ऐड करनी है स्टेटस बार में। और चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कैरेक्टर्स काउंट हो रहे हैं, सिर्फ स्पेसेस काउंट नहीं हो रहे हैं, ये चीज़ का ध्यान रखना होगा। फंक्शन क्रिएट किया है चेंज के नाम से स्टेटस बार में ही, ठीक है। Global variable text change, okay, यहाँ पर क्रिएट कर देंगे हम टेक्स्ट चेंज नाम से एक वेरिएबल जिसकी वैल्यू हम फॉल्स कर देंगे, इसको हम बाद में ट्रू करेंगे, ठीक है। इसको मॉडिफाइड कमांड दी है मैंने यहाँ पर, और text change is equals to true, ठीक है। और उसके बाद वर्ड्स को एक काउंट करेगा लेंथ तो लेंथ को sorry text editor dot get किया है 1.0 से लेकर एंड तक, ठीक है, एंड माइनस वन सी मतलब माइनस वन कैरेक्टर, ठीक है। कैरेक्टर्स भी करने हैं तो वही काम होगा और माइनस वन सी हो जाएगा।
ठीक है। और क्या करना है, अब इसका स्टेटस बार को कन्फिग करेंगे हम एफ स्ट्रिंग से कैरेक्टर्स को, और आगे जो भी कैरेक्टर्स होंगे वो हम दे देंगे, ठीक है। कैरेक्टर जो लिखा हुआ है एफ के बाद में वो हमारे को शो होगा, ठीक है। और यहाँ पर वर्ड्स भी दे देंगे हम, ठीक है। और इसको कोट्स के बीच में रखना होगा हमें, ठीक है। अब क्या करना है, अब टेक्स्ट एडिटर को एडिट मॉडिफाइड कमांड देनी है और इसको फॉल्स कर देना है। टेक्स्ट एडिटर को बाइंड करना है, वही शेवरॉन शेवरॉन लगाकर, और मॉडिफाइड कर देना है। चेंज जो हमारा फंक्शन का नाम था वो दे देना है। उसको रन करेंगे हम तो यहाँ पर नीचे देखिए काउंट हो रहे हैं हमारे पास स्पेसेस भी। उसको कैसे हटाएंगे हम, उसको हटाने के लिए रिप्लेस की जो है, रिप्लेस फंक्शन की हमको ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर मैंने कोट्स के बीच में एक पे स्पेस दिया है और एक पे नहीं दिया है, उसको देंगे हम। यहाँ पर अगर देखिए तो अब हमारे पास जो हमारे स्पेसेस है वो काउंट नहीं हो रहे हैं, ठीक है। और अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर से ही हम करेंगे बटन्स की फंक्शनैलिटी को ऐड जो हमने बनाए थे, मीन्स बटन्स, बटन्स नहीं, न्यू बटन की फंक्शनैलिटी को ऐड करेंगे। और यहाँ पर यू आर एल क्रिएट करूँगा वेरिएबल, और एक फंक्शन क्रिएट कर दूँगा यहाँ पर न्यू फाइल के नाम से। ग्लोबल यू आर एल दिया था और यू आर एल दे दिया। और इसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर से सब कुछ डिलीट कर देना है पहले से लेकर आखिरी तक, ठीक है। डॉट एंड दे देनी है कमांड। और उसके बाद अब क्या करना है, यहाँ पर कमांड देनी है जहाँ पर हमने फाइल आइकन्स की कमांड दी थी ये वाले नाम की। और यहाँ पर हमारे काम जो है वो न्यू फाइल के लिए काम हो चुका है। और अब ओपन के लिए काम करेंगे हम, तो यहाँ पर गैप दे देना है और मैं यहाँ पर लाइन खींच देता हूँ। और ओपन फंक्शनैलिटी के लिए काम करेंगे हम, file open functionality, def open file के नाम से एक फंक्शन क्रिएट करेंगे हम, जिसमें ये इवेंट इक्वल्स टू नन दे देंगे। ग्लोबल यूआरएल सेम काम, बट यूआरएल में इस बार फाइल डायलॉग जो कि हमने ऊपर मॉड्यूल को इंपोर्ट किया था वही फाइल डायलॉग जो हमारे पास ओपन होगा डायलॉग बॉक्स वो। ओके, और यहाँ पर मैंने एक बना दी है, फाइल टाइप्स बना दिया है, किस टाइप की होगी हमारी फाइल, टेक्स्ट फाइल लिखा हुआ आएगा और स्टार मीन्स जो भी फाइल यूज़र डालेगा वो, और अगर सिंपली उसने एंटर कर दिया तो डॉट टी एक्स टी अपने आप लग जाएगा। ऑल फाइल्स नहीं आएगी जब तक कि यूज़र सेलेक्ट नहीं करेगा। ट्राई दिया है, इसमें हम कर देंगे विथ ओपन यूआरएल और आर की स्ट्रिंग दे दी है।
और यहाँ पर except file not found error दे देंगे हम, जो कि एरर आता है अगर यूज़र ने कुछ भी टाइप नहीं किया है तो। और यहाँ पर मेन एप्लीकेशन की दे दी, यहाँ पर कमांड दे देनी है हमको ओपन फाइल की। और यहाँ पर सिंपल हम देखेंगे यहाँ पर ओपन हो रही है। अगर मैं यहाँ पर हमारा कोड ही करूँ, यहाँ पर देखिए सारे आ रही है। अगर मैं कोड ओपन करूँ तो यहाँ पर आराम से कोड ओपन हो रहा है, यही वाला। अगर मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, फ़ॉन्ट साइज़ चेंज करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ, बोल्ड करना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ, इटैलिक, अंडरलाइन, कलर भी चेंज कर सकता हूँ, अलाइन भी कर सकता हूँ। ओके, और यहाँ पर हमारे कैरेक्टर्स भी काउंट हो रहे थे, आपने देखा होगा। और अब हमें काम करना है सेव फाइल के लिए। यहाँ पर इससे पहले मैं लाइन खींच देता हूँ और सेव फाइल के लिए काम करना स्टार्ट करते हैं। फंक्शन क्रिएट किया था मैंने सेव फाइल के नाम से, ग्लोबल वही यू आर एल ट्राई किया है इफ़ यू आर एल. तो मैं आपको इसको समझाता हूँ कि ये क्या कहना चाहता है कि अगर हमारी फ़ाइल एग्जिस्ट करती है हमारे पीसी में, कि अगर कोई फ़ाइल है जिसको मैंने एडिट किया है, अगर कोई बंदा उसको सेव करता है तो पॉपअप ओपन नहीं होता है, वो डायरेक्ट सेव हो जाती है वहीं पर ही जहाँ पर वो पहले से है। लेकिन अगर यूज़र नई फ़ाइल क्रिएट करता है और फिर सेव करता है तो वो सेव एज की तरह सेव होती है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर मैंने करी और उसके बाद कुछ चीज़ें को चेंज किया जो कि मैंने ऊपर से क्रिएट किया था। यहाँ पर यू आर एल वेरिएबल, उसमें थोड़ी चीज़ें चेंज करी मैंने। यहाँ पर मोड करा डब्ल्यू और यहाँ पर डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन जो कि डॉट टी एक्स टी करी। उसके बाद कंटेंट टू के नाम से वेरिएबल क्रिएट किया जिसमें मैंने वन पॉइंट ज़ीरो से कर गेट किया है सब चीज़ को और यू आर एल को राइट किया है कंटेंट टू से और यहाँ पर एक्सेप्ट किया है और रिटर्न कर दिया है वापस से। और यहाँ पे से मैं कमांड दे दूँगा जो कि हमारा फंक्शन का नाम था, ठीक है। इवेंट इक्वल्स टू नन देना है, अगर आप देना चाहते हैं तो दे दीजिए, वरना नहीं भी दे सकते हैं, आप कर सकता है, ये फाइल रन होगी। लेकिन जब हम शॉर्टकट की ऐड करेंगे तो उसमें ये काम आती है। तो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ कि सेव किया मैंने न्यू फाइल को, तो यहाँ पर पॉपअप ओपन हो रहा है। ओके, देखिए ये सेव हो चुकी है। अगर मैं कुछ और सेव करूँगा, ये एडजस्ट करती है हमारे कंप्यूटर में फाइल। ओके, अगर मैं इसके बाद सेव करूँगा कुछ एडिट करके तो ये सेव हो गई। बस अब मैं इसको डिलीट करके ओपन करके देख लीजिए, ठीक है, बिल्कुल सही काम कर रही है। ओके, और काम करना हमें सेव एज फंक्शनैलिटी के लिए यहाँ पर कमांड दे देता हूँ मैं लाइन खींचने के बाद।
और अब काम स्टार्ट करते हैं सेव एज फ़ाइल के लिए। तो सेव एज के लिए event equals to none same काम होगा, बस ग्लोबल जो है हमारा चेंज हो गया। यूआरएल को हम बाद में चेंज करेंगे ही। कंटेंट हमने रख दिया है, यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर को गेट करना होगा और यूआरएल ऊपर से हम कॉपी करेंगे, ठीक है। यहाँ पर पेस्ट, पेस्ट होने के बाद हम यहाँ पर ट्राई करके कुछ चेंज करेंगे। फिर हमने यूआरएल को राइट किया है पहले की तरह ही कंटेंट को, और यहाँ पर यूआरएल को क्लोज कर दिया है, एक्सेप्ट करके रिटर्न कर दिया। सेम का ओपन फंक्शनलिटी के लिए कुछ ऐसा ही काम किया था हमने, कमेंट कर दिया हमने फंक्शन को, और यहाँ पर हम कुछ भी करेंगे तो हमारी जो सेव एज है वो काम करने वाली है, ठीक है। देख सकते हैं मैं कुछ कर देता हूँ फालतू, ठीक है। अब अगर मैं सीखूँ तो यहाँ पर टी एक्स टी से ही सेव होगी सारी फाइल, अगर मैं टी एक्स टी नहीं लगाऊंगा तो, ठीक है। काम कर रही है। अब काम करना है जो एग्जिट है उस फंक्शनलिटी के लिए। यहाँ पर लाइन खींच देता हूँ और यहाँ पर कमेंट दे देता हूँ फाइल एग्जिट फंक्शनलिटी। और गाइस एग्जिट की फंक्शनलिटी में कुछ अलग होगा, बहुत अलग होगा मीन्स। अब इसके लिए क्या करेंगे हम, हम एक इसको वेरिएबल में स्टोर करवा के एक मतलब डिस्ट्रॉय कर देंगे हम, ठीक है। जो मैसेज बॉक्स एक ओपन होगा जिसमें वो पूछेगा कि do you want to save this file, अगर वो फाइल सेव नहीं होगी तो एक बार पूछेगा कि आप सेव करना चाहते हैं, तो अगर आप नो कर दोगे तो सिंपली डिस्ट्रॉय हो जाएगी, अगर येस करोगे तो वो सेव होने के लिए बोलेगा कि हाँ भाई इसको पहले सेव कर लो तुम, उसके बाद ये एग्जिट हो जाएगी। और तीसरी चीज़ होगी क्रॉस कर दो, मीन्स कैंसिल, भाई कुछ भी नहीं, गलती से टाइप हो चुका है, ठीक है, गलती से सेलेक्ट हो गया तुम्हारा ऑप्शन, ठीक है। बस यही काम किया है मैंने इतनी बड़ी कमांड में, तो करा क्या था बस, और कुछ भी नहीं है। यहाँ पर एक पॉपअप होगा वार्निंग के नाम से, जिसमें लिखा होगा do you want to save this file and question mark. उसके बाद एक इसमें फंक्शन होता है, Python में एक फंक्शन होता है तीन का, मतलब तीन चीज़ें होती है उसमें, या तो सेव कर लो या तो कैंसिल कर दो, मतलब येस नो और कैंसिल, सॉरी ओके, और नहीं तो डिस्ट्रॉय, ठीक है, बाकी कुछ भी नहीं। अब मैंने दिया है यहाँ पर एलिफ, मीन्स अगर नहीं m box is false then main application dot destroy, okay, बस और कुछ भी नहीं। और उससे पहले भी एलिफ एलिफ एल्स दे दिया मैंने और यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर दिया, ठीक है।
ओके, उसके बाद इसको रन करा मैंने और मैंने कुछ टाइप कर लिया, बस एग्जिट किया। यहाँ पर आ रहा वार्निंग और do you want to save this file. अगर मैंने कैंसिल किया तो सिंपल कैंसिल हो जाएगा, नो किया तो क्लोज हो रही है। और अगर मैंने येस किया तो यहाँ पर ओपन फाइल का ऑप्शन ओपन हो जाएगा सेव एज का, और यहाँ पर सेव फाइल हो जाएगी और फिर उसके बाद डिस्ट्रॉय हो जाएगी, ठीक है। और अगर मैं उसको ओपन करूँ तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सेव हो चुकी थी वो फाइल, ठीक है। वापस से मैं कर देता हूँ, वापस से दिखा देता हूँ, सेव करा, यहाँ पर वो फाइल सेव हो चुकी है, ठीक है, देख लीजिए। और उसके बाद क्या काम करना है, और बाकी सभी जो कमांड्स है उसको ऐड करना है लैम्डा कमांड से। बहुत सिंपल होने वाला है, जो हमारी कॉपी हो जाएगी, पेस्ट हो जाएगी, कट हो जाएगी, वो क्लियर ऑल बहुत आराम से हो जाएगी इसी फंक्शन से, जो लैम्डा कमांड दी हमने उससे ही, ठीक है। और यहाँ पर कंट्रोल प्लस मैं ऑल टू ये कमांड दे सकते हैं हम अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। कुछ भी हम अगर प्रेस करेंगे तो वो कॉपी भी हो सकता है, पेस्ट भी हो सकता है, और यहाँ पर कट भी हो सकता है, फिर पेस्ट भी हो सकता है, उसके बाद क्लियर ऑल भी हो सकता है। लेकिन हमें करना क्या है, हमें करना है फाइंड, ठीक है। तो ये फाइंड कैसे होगा, ये चीज़ करनी है। तो यहाँ पर मैं इसके लिए अलग से कमेंट लिखता हूँ कि फाइंड बटन फंक्शनैलिटी, और यहाँ पर फाइंड फंक के नाम से एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, और जहाँ पर मैं लिख दूँगा कि फाइंड डायलॉग के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट करना है, इसके अंदर ही टॉप लेवल, ठीक है। और find dialog dot geometry set कर देनी, इसकी अलग से टॉप लेवल एक मैं इसके अंदर एक जैसे कि मेरी एक फाइल होगी, स्क्रीन होगी, एक अलग से स्क्रीन क्रिएट करनी होगी सेम, जिसमें मैंने जियोमेट्री सेट करी, जिसमें मैंने टाइटल को सेट किया, और उसके बाद इसको रिसाइजेबल भी नहीं किया मैंने, मतलब रिसाइजेबल की वैल्यू को ज़ीरो ज़ीरो कर दिया है। इसको हम घटा भी नहीं कर, घटा भी नहीं सकते और बढ़ा भी नहीं सकते। और यहाँ पर फाइंड फ्रेम की मैंने लेबल सेट कर दिया फाइंड डायलॉग, उसके में हम टेक्स्ट जो है वो हम दे देंगे यहाँ पर। यहाँ पर दो टेक्स्ट होंगे हमारे पास, फ्रेम के होंगे, जो हमारी फाइंड होगी वो होगी, और एक रिप्लेस भी होगी, ठीक है। तो वो दोनों काम हमको करने हैं यहाँ पर। और ये करने के बाद उसके बाद हम एंट्री बॉक्सेस क्रिएट करेंगे। यहाँ पर टी टी के डॉट एंट्री, जहाँ पर हम टाइप करेंगे, ओके, उसका जो है वो दे देंगे हम, वेट दे देंगे और वेरिएबल्स के नेम दे देंगे। यहाँ पर उसके बाद बटन क्रिएट करेंगे, बटन क्रिएट करेंगे फाइंड के और रिप्लेस के। तो वही काम होगा दोनों में सेम जैसे हमने करा था। यहाँ पर सिर्फ कमांड दी जाएगी यहाँ पर फाइंड की, और जो हमारे पास फ़ोटो तो है नहीं जो इसमें फ़ोटो लगाएंगे हम, तो सिर्फ एक टेक्स्ट रखेंगे हम जो दिखेगा उनको फाइंड का और रिप्लेस का। तो फाइंड और रिप्लेस को हमको एक फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा फाइंड और रिप्लेस का, जिससे कि यहाँ पर एरर नहीं आएगी। अभी हमारे पास एरर आ रहा है, ठीक है, और इनको हम, हम ग्रिड भी करेंगे, ठीक है, दोनों को हमको ग्रिड भी करना होगा। तो यहाँ पर दोनों के नाम चेंज करेंगे और ग्रिड कर देंगे। ग्रिड करने के बाद हम एंट्री बॉक्सेस को भी क्रिएट करेंगे। कहाँ पर ग्रिड होगा ये हम दे देंगे find input grid replace grid, ठीक है। और अब क्या करना है, बटन्स को ग्रिड करेंगे हम, फाइंड बटन को और रिप्लेस बटन को भी। और ये करने के बाद फाइंड डायलॉग को मेन लूप लगा देंगे, क्योंकि ये एक एप्लीकेशन है, मीन्स एप्लीकेशन नहीं, ये एक स्क्रीन होगी खुद, खुद की, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्रिएट कर देंगे डेफ फाइंड, यहाँ पर पास दे दूंगा मैं सिर्फ, और रिप्लेस को भी पास दे दूंगा। उसके बाद हम यहाँ पर रन करके देख लेते हैं एक बार। हमारे पास स्क्रीन तो आ चुकी होगी, बट वो काम अभी उसमें फंक्शनलिटी ऐड नहीं की है मैंने, तो वो काम अभी नहीं करेगी, बट हमारे पास आ चुकी होगी। यहाँ पर एक एरर आ रहा है, यहाँ पर कमांड नहीं दी थी हमने, जो है वो कमांड दे देंगे हम फाइंड फंक, ठीक है। अब वो काम करेगी, ठीक है। यहाँ पर आ चुकी है, यहाँ पर फाइंड रिप्लेस फाइंड रिप्लेस के बटन भी आ रहे हैं। और उसके बाद हम टाइप करना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर जो वेरिएबल क्रिएट करेंगे हम, जो फाइंड करेंगे हम, उसके लिए हम जो फोरग्राउंड होगा हमारा उसको रेड कलर देंगे, और उसके बाजू में मीन्स उसके पीछे का होगा उसको ज़रा से में येलो कर देंगे, जिससे थोड़ा अलग दिखाई देगा, वो उभर के आएगा। और यहाँ पर start pos, if word start pos is one point O while true, और स्टार्ट पोज की जो वेरिएबल क्रिएट करी है मैंने text editor dot search word, जो सर्च करेगा पहले वो, उसके बाद यहाँ पर उसको येलो और रेड का कलर देगा वो, ठीक है। बस इतना सा काम करना होगा इसमें, और लेंथ वर्ड सी स्ट्रिंग में करना होगा हमें, सी और एस स्ट्रिंग। और उसके बाद यहाँ पर हम मैचेस दे देते हैं, इसको इंक्रीज कर देते हैं मैचेस को, जो हमने ज़ीरो किया था ऊपर उसको वन कर देंगे, और स्टार्ट पोज को एंड पोज से इक्वल, ओके, और यहाँ पर फाइंड करेंगे तो हम सिंपल फाइंड हो रहा है। अब हमें ऐसे ही रिप्लेस भी करना होगा, ठीक है। मैं रिप्लेस करूँगा, रिप्लेस अभी होगा नहीं तो फाइंड हो रहा है। अब रिप्लेस के लिए काम करेंगे। रिप्लेस के लिए मैंने वही काम किया है, वर्ड को in find input dot get कर दिया है, रिप्लेस टेक्स्ट को रिप्लेस इनपुट से गेट कर दिया है, कंटेंट को टेक्स्ट एडिटर से गेट कर दिया है, शुरू से लेकर एंड तक, मतलब पूरे टेक्स्ट एडिटर को। और न्यू कंटेंट क्रिएट किया है जिसमें कंटेंट को रिप्लेस किया है। ओके, और टेक्स्ट एडिटर से सब कुछ डिलीट कर रहा है, जो भी फाइंड होगा उसको डिलीट करा और उसकी जगह हम पेस्ट करेंगे जो भी यूज़र ने टाइप किया है हमारे एंट्री बॉक्स में, ठीक है। और यहाँ पर फाइंड मैंने python किया और रिप्लेस मैंने वी एस कोड किया। फाइंड हो गया हमारा python और रिप्लेस हो गया वी एस कोड। और मैं उल्टा करूँगा तो यहाँ पर देखिए फाइंड हो रहा और रिप्लेस हो गया। मैं हर्ष करूँगा तो यहाँ पर हो रहा और रिप्लेस python हो गया। ओके, बहुत आसान था। और अब हम काम करेंगे व्यू के लिए, व्यू बटन्स के लिए। इसमें हम करेंगे क्या, ऑन वैल्यू को ट्रू कर देंगे और ऑफ वैल्यू को फॉल्स कर देंगे। जिससे क्या होगा, अगर जो यूज़र होगा अगर टूल बार पर क्लिक करेगा तो टूल बार जो है वो हाइड हो जाएगा। डिफ़ॉल्ट होगा मतलब वो हमारे पास टूल बार शो हो रहा है, क्लिक किया तो वो हाइड हो जाएगा। जो कि अगर वो वापस से करता है तो वापस से हमको टूल बार शो हो जाएगा। यही काम हमको स्टेटस बार के लिए भी करना होगा और टूल बार के लिए भी करना होगा। तो यहाँ पर मैंने किया क्या, show status bar T K dot boolean var means boolean variable and show status bar को सेट कर दिया ट्रू पे, मतलब शो होगा, और शो टूल बार को भी यही काम किया है हमने। और यहाँ पर पास दिया है मैंने जिससे कि एरर ना आए। और यहाँ पर global show tool bar, if show tool bar tool bar dot pack, और यहाँ पर फॉरगेट कर दिया मैंने। Show tool bar is false मतलब हाइड हो चुका है। Else text editor dot pack forget, ये हमारे पास कमांड होगी जिसको status bar dot pack forget किया है हमने। टूल बार डॉट पैक जहाँ पे पैक किया था हमने उसको वापस से हम पैक कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो हमारा जो भी सब कुछ हमने पहले किया था वो सब कुछ बिगड़ चुका है अभी, ठीक है। तो हम सभी का काम एक साथ कर रहे हैं, ठीक है। ओके, ये करने के बाद स्टेटस बार में भी यही काम करेंगे हम, सेम काम होगा।
और यहाँ पर कुछ एरर आ रहे हैं, उनको सॉल्व कर दिया है नीचे पढ़कर। ओके, सब चीज़ें काम कर रही है, सब चीज़ें एकदम सही काम कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको शो नहीं हो रहा है हमारा टूल बार, तो यहाँ पर वेरिएबल भी हमको देना होगा, वेरिएबल शो टूल बार और वेरिएबल शो स्टेटस बार। और अगर हम करेंगे अब तो हमारे को शो हो रही है, ठीक है, सब चीज़ें सही काम कर रही है। और गाइस अब क्या करना है, कलर थीम की जो हमारे पास होगी फंक्शनैलिटी वो ऐड करेंगे हम। तो हमने ऊपर बहुत सारा काम कर लिया है, इसलिए हमको यहाँ पर बहुत कम काम करना होगा। सिंपली एक फंक्शन क्रिएट किया था और क्रिएट करेंगे, और यहाँ पर चेंज थीम के नाम से, चूजन थीम के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट किया, जिसमें हम थीम चॉइस जो ऊपर वेरिएबल क्रिएट किया था उसको गेट करेंगे हम, और कलर टूपर के नाम से एक वेरिएबल और कलर डिक्ट को गेट कर लेंगे हम उसमें, जिसमें चूजन थीम होगी। और फोरग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर उसके इक्वल होगा कलर टूपल, ठीक है। और उसके बाद टेक्स्ट एडिटर को कॉन्फ़िग कर लेंगे हम। Sorry for background noise guys, okay please like comment share. Okay, अगर मैं अब करना चाहूँ कलर थीम तो कलर थीम ऐड हो रही है, लेकिन मोनोकाई में दिक्कत आ रही है क्योंकि मैंने कलर कोड गलत दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने four seven four seven four seven four दे दिया है, तो जो लास्ट में फोर है करा तो देखिए मोनोकाई भी काम कर रहा है, ठीक है। अब क्या काम करना है, अब, अब हमें जो शॉर्टकट कीज थी उनके ऊपर काम करना है। तो यहाँ पर एरर, ये पहले का एरर है, सॉरी इसको हटा देता हूँ मैं, पहले का एरर है, अभी का नहीं आ रहा है, ये बिल्कुल सही है अब, ठीक है। अब क्या करना है, शॉर्टकट कीज़ के लिए काम करना है। तो यहाँ पर shortcut keys main application dot bind करना है, शेवरन शेवरन लगा के कंट्रोल माइनस एन कर सकते हैं आप न्यू फाइल के लिए, और ऐसे ही आप अपने वेरिएबल्स को बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर वेरिएबल्स के नाम तो दे दिए हैं और पूरे नहीं दिए, मैंने यहाँ पर वेरिएबल्स के नाम दिए, लेकिन यहाँ पर मेरे से एक गलती हुई थी जिसमें मैंने कंट्रोल की जो, जो वैल्यूज़ थी उनको चेंज करना मैं भूल गया था। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने रन कर दी थी और उसके बाद मैंने जस्ट लिखा था कि I just press shortcut keys. देखिए यहाँ पर फाइंड ओपन हो रहा है, कंट्रोल प्लस एन किया था जिसमें कि मैंने, क्योंकि सारी चीज़ें कंट्रोल प्लस एन से हो रही है, ऐसा थोड़ा ना होता है। तो मैंने यहाँ पर चेंज की हमारी कंट्रोल, मतलब कंट्रोल की शॉर्टकट कीज़ को, और मैं, मैंने लिखा पर कंट्रोल एन, तो यहाँ पर न्यू फाइल हो गई। कंट्रोल ओ से यहाँ पर हमारे पास ओपन हो रही है, और यहाँ पर कंट्रोल एस से यहाँ पर सेव हो रही है, ठीक है।
यहाँ पर सेव हो गई, ठीक है, ये वाली फ़ाइल थी। अब कंट्रोल ऑल्ट एस से यहाँ पर हमारे पास की सेव एज और कंट्रोल क्यू से यहाँ पर एग्जिट होती है, सॉरी, और एफ़ से फाइंड हो रही है, ठीक है। यहाँ पर फाइंड करके देख लेते हैं और हमारा काम पूरा हो चुका है, ठीक है गाइस। ओके गाइस, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने Python प्रोग्रामिंग की मदद से Software बना लिया है। और अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो, आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। एंड अगर आपको कुछ एरर आ रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक Source code दे दिया है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है guys. Thanks for watching, bye bye.